झारखंड में बढ़ते मानव तस्करी के मामले को देखते हुए मुख्यमंत्री hemant soren ने बीते कल एक हाई लेवल मीटिंग बुलाई थी। इस मीटिंग में उन्होंने मानव तस्करी, बाल श्रम पर रोक और प्रवासी श्रमिकों को लेकर बेहतर कार्य योजना बनाने का निर्देश दिया है। मुख्यमंत्री ने इस मीटिंग में कहा कि हर हाल में मानव तस्करी को रोका जाए, बाल श्रम को भी रोका जाए, जो बिचौलिए हैं उन पर कार्रवाई सुनिश्चित की जाए। बीते शुक्रवार को इस मीटिंग में मुख्यमंत्री द्वारा कई और दिशा निर्देश दिए गए। इस बैठक में उन्होंने अधिकारियों से कहा, मानव तस्करी की घटनाओं पर राज्य सरकार गंभीर है, हर हाल में मानव तस्करी पर रोक लगाएं, प्रवासी श्रमिकों के डेटाबेस को लेकर मैकेनिज्म तैयार करें। इस मीटिंग में सबसे अच्छी बात यह रही कि मुख्यमंत्री ने राज्य के सभी 24 जिलों में anti human trafficking, STSC, cyber महिला थाना समेत अन्य थानों की कंबाइंड बिल्डिंग बनाने का निर्देश दिया है, जहां STSC थाना, एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग थाना, साइबर थाना एवं महिला थाना 24 घंटे सातों दिन काम करेगा। साथ ही ये निर्देश दिया गया कि संबंधित विभाग कंबाइंड भवन की DPR तैयार कर जल्द से जल्द कार्रवाई करना सुनिश्चित करे। अधिकारियों को यह आदेश दिया गया कि हेल्प डेस्क एवं कॉल सेंटर को जल्द से जल्द एक्टिव करें, ताकि बच्चों को बाल श्रम की ओर धकेलने वाले बिचौलियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जा सके। वैसे श्रमिक जो घरेलू कार्यों के लिए दूसरे राज्यों में जाते हैं, उनका डाटा और पुलिस वेरिफिकेशन सुनिश्चित करें ताकि उन्हें शारीरिक, आर्थिक तथा मानसिक शोषण से बचाया जा सके। मुख्यमंत्री ने कहा कि एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग से संबंधित जितने हेल्प डेस्क तथा कॉल सेंटर बनाए गए हैं, उन्हें पूर्ण रूप से सक्रिय करें तथा उन सेंटरों का निरंतर समीक्षा किया जाए। पंचायत स्तरों में स्थापित कॉमन सर्विस सेंटरों में भी श्रमिकों का डाटा रजिस्टर किया जा सके, ऐसी व्यवस्था बनाई जाए। साथ ही मुख्यमंत्री ने यह भी आदेश दिया कि जो लंबित मामले हैं उसका जल्द से जल्द निपटारा किया जाए। झारखंड के cm hemant soren ने पुलिस विभाग के अधिकारियों को निर्देश दिया कि एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग से संबंधित पुराने एवं लंबित मामलों का निरंतर समीक्षा हो, उन मामलों को जल्द से जल्द निष्पादित किया जाए। मामलों के कन्विक्शन की मॉनिटरिंग करें, मानव तस्करी में शामिल लोगों पर कड़ी कानूनी कार्रवाई करें, ह्यूमन ट्रैफिकिंग में शामिल सिंडिकेट अथवा एजेंसियों पर हर हाल में कार्रवाई सुनिश्चित की जाए। मुख्यमंत्री सोरेन ने अधिकारियों से कहा कि राज्य में वैसे प्रवासी श्रमिक अथवा मजदूर जो रोजगार के लिए दूसरे राज्य में पलायन कर रहे हैं, उनके हित के लिए एक बेहतर कार्य योजना बनाएं। एक ऐसा मैकेनिज्म तैयार करें जिसमें राज्य सरकार की ओर से उन श्रमिकों को इंसेंटिव दिया जाए तथा उनका सारा डाटा राज्य सरकार के पास सुरक्षित रखा जा सके। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य के सभी पंचायत एवं सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों में भी मानव तस्करी से संबंधित सूचना तंत्र को मजबूत करें। इस बैठक में cm hemant soren के अलावा मुख्य सचिव सुखदेव सिंह, मुख्यमंत्री की प्रधान सचिव वंदना दादेल, अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का, सीआईडी के डीजी अनुराग गुप्ता, सीआईडी के आईजी असीम विक्रांत मिंज, श्रम विभाग के सचिव राजेश शर्मा, महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग के सचिव कृपानंद झा, स्कूली शिक्षा विभाग के सचिव के रवि कुमार, श्रम आयुक्त संजीव बेसरा, सीआईडी के एसपी संध्या रानी मेहता, पंचायती राज निदेशक निशा उरांव, JSLPS के CEO Sandeep Singh, समाज कल्याण सह परियोजना निदेशक महिला विकास समिति शशि प्रकाश झा एवं अन्य उपस्थित थे। आप देख रहे थे the fourth pillar news। हमारा नाम है ऋषभ गौतम। धन्यवाद।
अगर आप चाहते हैं कि हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिना देरी के मिलता रहे तो आप इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लें। बाकी आप हमारे काम को लेकर कोई सुझाव हमें देना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप सादर आमंत्रित हैं। इसके अलावा हमारे वीडियोस आपको अलग अलग ठिकानों जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी देखने को मिलेंगे, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए हैं। शुक्रिया।